आज मैं आपको संस्कृत का पहला पाठ पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है शब्द परिचय है वन। इसमें तीन परिचय हैं, पहले में पुल्लिंग आता है, दूसरे में स्त्रीलिंग और तीसरे में नपुंसकलिंग। पुल्लिंग में पुरुष जाति के बारे में बताया जाता है और स्त्रीलिंग में स्त्री जाति के बारे में। हमारा पहला लेसन पुल्लिंग है, तो मैं पुल्लिंग में पुरुष जाति के बारे में बताऊंगी। इसमें एक ध्यान योग्य रखने योग्य बात है कि जितने भी पुल्लिंग शब्द होते हैं उनके पीछे विसर्ग आता है, विसर्ग यानी दो बिंदु, और स्त्रीलिंग में नहीं आता है। एषा कहा, एषा का मतलब होता है यह, कहा का मतलब क्या है। एषा चषका, यह गिलास है, चषका यानी गिलास। किम एषा व्रता, क्या यह बड़ा है? न, नहीं, एषा यह लघु आह, यह छोटा है। सा का, वह क्या है? सह सोचिका, वह दर्जी है। सोचिका किम करोति, दर्जी क्या करता है। एषा का मतलब यह है, जिसे इंग्लिश में दिस कहते हैं। सह का मतलब वह है, जिसे इंग्लिश में दैट कहते हैं। आगे आ रहा है सा किम सा खेलती, क्या वह खेलता है? ना सा वस्त्रम सिव्यति, वह वस्त्र सिलता है। एतो को, ये दो कौन है? एतो शुनको स्तः, यह दो या ये दोनों कुत्ते हैं। किम एतो गर्जता, क्या यह दोनों गरजते हैं? न, नहीं, एतो उच्चे आह बुकता, ये दोनों जोर से भौंकते हैं। एतो का मतलब ये दोनों, तो को, तो को का मतलब होता है वे दो कौन हैं। देखिए इसमें सोचिका पुल्लिंग है, विसर्ग लगा है, सोचिका यानी दर्जी। ऐसे शुनको, शुनको क्या है? कुत्ता है, दो कुत्ते हैं, औ की मात्रा आई है। तो को, वे दो कौन है? तो बलिवर्दो स्था, वे दो बैल हैं। किम तो धावता, क्या वह दोनों दौड़ते हैं? ना तो क्षेत्रम कृषता, नहीं वे दोनों खेत जोतते हैं। कृषता का मतलब होता है जोतते हैं या जोत रहे हैं, ठीक है। एते के, ये सब क्या हैं? एते श्वेता संति, ये सब थैले हैं। श्वेता का मतलब होता है थैला, तो आ की मात्रा विसर्ग है तो ये थैले बहुवचन है। किम एते हरितवर्णा, क्या ये हरे रंग के हैं? नहीं, एते नीलवर्णा संति, नहीं ये नीले रंग के हैं। ते के, वे दो, वे सब कौन हैं? ते वृद्धा संति, वे सब बूढ़े हैं।
किम ते गायन्ति, क्या वे गाते हैं? नहीं, ते हसंती, नहीं वे हंसते हैं। यहाँ पर एक वचन, द्विवचन, बहुवचन का भी प्रयोग किया गया है। मैं आपको एक
एक वीडियो बनाकर भेजूंगी जिसमें आपको मैं लिंग के बारे में, वचन के बारे में और पुरुष के बारे में बताऊंगी कि संस्कृत में कितने पुरुष होते हैं, कितने लिंग होते हैं और कितने वचन होते हैं। इसी।